और जयुक्त फ्रैंड्स व्लकम टू मैचेनल इलक्तरमेग दो फ्रैंडस जो यह सरकृत है इसमें हमने हमने है अगर हमारे पास कोई मौटर है उसको हमने कभी फॉर्वर्ड डारेक्षृ डारेक्षिन बना 실시 में रूटेट है और कभी इसको reverse direction में rotate करना यानि कि कभी इसको clockwise गुमाना है कभी इसको clockwise गुमाना है और बहुत मले दीन में कोई सो बार ऐसा करना है तो हम क्या करेंगे इस circuit को follow करेंगे वैसे अगर हमें किसी motor की जो motor है उसकी direction को को रिवर्स करना है अगर मारे पास कोई थ्री फेस मोटर है तो हमें अगर उसकी डारेक्शन को रिवर्स करना है तो हम उसके तीनों फेस में से किसी दो फेस को इंटरचेंज करके कर सकते हैं ठीक है किसी दो फेस को इंटरचेंज करेंगे तो इसकी डारेक्शन रिवर्स हो ज सौ बार ही समझो उसको reverse direction में run करना है ठीक है तो उस case में हम थोई ना कि सौ बार अब उसके connection को change करने लगे उसके दो face को interchange करने लगे तो time loss हो जाएगा वहाँ पे तो हमने पहले ही से उसके लिए circuit बनाना है तो अगर उस circuit वहाँ पे अगर इस circuit को यूज करेंगे हम तो हमें वहाँ पर क्या करना पड़ेगा बस time save हो जाएगा हमारा हमारे हमारे पर पूश बटन रहेंगे एक forward के लिए जब हमने motor को clockwise गुमाना है तो हम forward push बटन को press कर देंगे जब anti clockwise गुमाना आ हो तो हम reverse बस पुश बटन को प्रेस कर देंगे ठीक है इससे टाइम सेव हो जाएगा हम कनेक्शन को चेंज करने क्यों को जुरूटत नहीं पड़ेगी सरकेट पहले से डिजाइन होगा बस पुश बटन को प्रेस करना और मोटर जो सेम मोटर है वही कभी क्लॉकवाज गुमेगी कभी में जुरूरत पड़ेगी तो हम उसके को गुमा सकते हैं अगर मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी डिवल स्टार्टर वे अगर आपने वह नहीं देखी तो आपको वह देख लेनी चाहिए क्योंकि यह फॉर्वर्ड रिवर्स स्टार्टिंग और मोटर के लिए जो डियोल स्टार्टर जुरूर देख लिए मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है तो आप वहां से भी सको एकसे कर सकते हैं ठीक है हम इसको समझते हैं यह काम कैसे कर रहा है एक्ष़ली यह क्या है तो यह फॉर्वर्ड के लिए मैंने फावर सरक्ट यू अरश्रीक है उसको समझते हैं जैसे कि मैंने यह तो मई No i. agora यहां पर यहां पर यहां पर वह मैं आपको ग्रीफ लिवताऊंगा तो यह ओवर लोड रिले है तू अवर रिले रिले यूज की हमने इसके लिए बैक आप प्रटेक्शन इसके लिए ओवर लोड के लिए स्कूल करें है और यहमने फॉर्वर्ड को फ्रेस्ट करेंगे फिर तो यह मयानों शूंही lame लाए उसके समें जवर्ट को फ्रेस करेंगे करते तो क्या हो रहा है और तो है दोफेस को आपने इंट्रेशेंज करना है तो यह यह वह फेस आप यह है यह यहां पे फेसों तो hatte में सब्सक्राइद करेंगे तो जीए आपस में इंट्रेशेंज तो उस ड्यादे उस केश मिया हो जाएगा यह रिवर्स हो जाएगा समस्तेज की वरकिंग तो क्या हुआ मैंने MpCB को अभरेश कर दिया ठीक है इसको किया तो हमारी तियों में यह यहां मिल गए गालत्तम मिल गए यांम पेखर मिल गए और साथ में हूं ही ठीक है साथ में जो आर miesz covers यहां फेस यह Hai ले है ठीक है यह कब क्वाइफ में चला गया तो कि अविक दोनों कॉंटक्त को यहां पर पावर कॉंटक्ट के पास हमें भीतिटीनों फेस मिलगे लेकिन इ yeast थेंग वाला यह सी नहीं हो मेरें पिख्यूस धूट जोकि नॉर्मली रहता है। है यहां से फिर यहां के लिए जा रहा है तो यहां के लिए लेकिनलग अगर पास जोड़ी कुटक्त के पाल जा रहा है लेकिन आगे पास नहीं हो रहा है तो अब क्या है जैसे ही मैंने मैंने इसको forward मालो मैंने इसको forward मेरन करना है तो मैंने forward push बन को press कर दिया जब मैंने push press किया तब यह contact बनाएगा जैसे में हमने फिर ऑक्जली कॉंटक्त लिए होते हैं जब यह contact को छोड़ देता है अपनी इनीशिल में वाफिस आ जाएगा तो ऑक्जली कॉंटक्त के तुरू हमें क्या मिल जाए फेस मिल जाए ठीक है तो अभी जब इसको मैंने इस यहton रहा हो गाइख इस से लिए इसको में कुछी लियूंड की नंतलों किया हो सकता है कर सकतेने बिलकिल कर सकते हैं लेकिन मैंने इसको माकी इसलिए यह घिंक हमें किया लागेकर दाइम क Od embargo अगर दूसरा कंटक्ति क्या है hold है तो प्रेंड जो हम जिसको हम ओल्ड करें वह फोल्ड नियों चाहिए तो इस केस में यह कोई डिफेक्ट आ गया ऑर यह होल्ड ही रह गया उसकेट कि बात रह श्में कोई टेंप्रेड सप्लाइइ कहीं से मिली हमने दीन पर बबढ़े हैं कोई शॉट हो गया अंदर से और इसको सब्लाइव मिल दिया और हो गया थीक है तो वह फॉल्ट है ना उसकेस में यह हो गया और तो जब यह होल्ड हो गया तो यह nC क्या हो जाएगा यह nC क्या अकस्ट यह पास नहीं हो फाएगा यह यह एंसी हो जाएगा गिया ऊज्ओ नहों जाएगा और इसको मिलने पाएगा तो तो इसके अगर यह उल्ट के ओल्ट है तो हें प्रत किया थे हैं तो इसलिए हमने एक जा रहाँ है वह दूसरे कौन में जार रहा है ठीक है जैसे पहुंच गया ठीक है माल यह फेस मिल गए यहाँ पे मिल गया तो यह होल्ड होगी सोरी कोईल नी इसकी कॉयल मैगनट यहाँ जगी जाएगए यह जूट जाएंग इसके साथ साथ में जो गयो एकुलरे अनो जो सर्वीय आननो यह एई जद जाएगा ना जब चान्न है यहां से यहां से दिश्वर रे और यह हो। ना कुंटक्ट नी पुष बेटन जो फॉर्वरड फुष बटन यह क्या हो जाएगा रिलीज ऻाएगा जैसे यह तो इसको पुष्ट करेंगे तो इसकत हैly यह ब्युसक्राय कोई सब्सक्राइब मेल dorm book करी क्यकूंब अगन हो मैंने अब इसको रिवलिट्ष में गूमाना है मोटर को मैंने रिवर्स MAY रूटेट करना है होगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा फेले मियरको यह करना पड़ेगा जो बापिस अपनी पूजिशन में पिलाया में अपनी पूजिशन में लाने से क्या एंसी बन गया जैसे एंसी बन गया अगर में को रिवर्स में इसको रन करना तो मैंने रिवर्स वाले पुश बनने को फ्रेस किया और यह फेस इसको यहां से मिल गया जो एक फहेस है यहां से ओके कि गॉर्टत र के औौके ओसले ऑक्सुलरी देग्ट जो एंसी एक ओक र उस्टरा से अ आज़ो भलोर डेलेके ओवलोर ड्लेससे ओक इस यह को जोड़ने का मिर रहा है और न्यूटिल इसको यहां से मिलता है यह न्यूट्रल जो है डारेक्ट है इसको मिल रहा है यहां से ठीक है तो यह जो जाएगा यह फेस यहां से मिलेगा क्योंकि यह बापिज अपने पुजिशन में जाएगा तो फेस यहां से मिल रहा है यहां से पास हो जाएंगे अब देख लो यह रिवर्स कैसे रन करेगा जो आर फेस है वह मैंने यहां फे आर की साथ ही किनेक्ट किया है यह फेस है यह फेस है यह फेस मैंने यहां पर क्रेंड कर दिये हैं जैसे ही मैं रिवर्स पूश्वटन को प्रेस करो यह फोल्ड होने के reverse, reverse में run करेगा क्योंकि जो motor होती है h e motor, जो three faces motor होती है, उनमें अगर हम कोई भी दो face को interchange करते हैं, तो उसका क्या हो जाता है उसकी direction reverse हो जाती है तो अगर हमने इसको फिर से अगर forward में run करना है तो फिर से emergency push button को press करना पढ़ेगा ठीक है, फिर से इसको nc करना पढ़ेगा और उसके बाद, मलब push करने के बाद जब push करेंगे तो यह n हो जाएगा न इसको nc करना पढ़ेगा और उसके बाद forward push button को हम press करेंगे और फिर यह forward में गुमेगा और again हमें reverse में गुमाना है फिर emergency को फिर फिर फूश करेंगे उसके बाद reverse push button को press करेंगे तो इस तरह से यह काम करेगा इस तरह से हम मलब इस circuits के through हम से मोटर को forward और reverse, दोनों direction में control कर सकते हैं, ठीक है बहुत सरी application है जहाँ पे हम इस तरह की circuit यूज़ करते है सपोज एक gate है हमारे फास ठीक है न, एक gate है और यह यह मानलो gate है यह क्या कर रहा है, ट्रैक बना हुए यहां पे, इसके उपर run कर रहा है इस ट्रैक के उपर यह run करता है और यह run कैसे करता है, motor लगी यहां पे motor gearbox के थूश के साथ connected है जब motor clockwise गुम रहे है, तो यह आगे जा रहा है मानलो, ठीक है यह बंद हो रहा है, gate बंद हो रहा है जब यह anti clockwise आ रही है, तो यह पीछे आ रहा है तो इस तरह से बहुत सरी application है जहां पे हम motor को forward और reverse direction में run कर सकते हैं, rotate कर सकते हैं और बहुत सरी application है जहां पे इसकी जूट पड़ती है तो वहाँ पे हम इस circuit को follow कर सकते है तो guys अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe अगर आपके कोई doubt है कोई question है, तो आप comment section में पूछ सकते हैं ठैक्स पर वाचिंग, take care